ये Health Insurance सीरीज़ का तीसरा वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे कि Cashless Treatment कैसे कराएं। Cashless Treatment का मतलब ये होता है कि जब आप अस्पताल में भर्ती होते हैं जाके और जो भी ट्रीटमेंट का खर्चा है वो आपको नहीं उठाना होता है, आपकी जेब से नहीं देना होता है, वो सारे का सारा खर्चा जो है आपकी इंश्योरेंस कंपनी उठाती है। अब बात करते हैं कि इसको लिया कैसे जाए। उसको लेने के लिए आपको दो चीज़ों को समझना पड़ेगा। जब भी आप अस्पताल में भर्ती होते हैं तो दो तरह के एडमिशन होते हैं। पहला होता है planned एडमिशन और दूसरा होता है emergency admission. Planned admission क्या होता है कि आप डॉक्टर को ओपीडी में दिखाने जाते हैं, मान लो आपको पेट दर्द हुआ, डॉक्टर ने आपको चेक चेक किया और फाइनली उसको पता लगा कि नहीं आपके तो गॉल ब्लैडर में स्टोन है तो आपकी सर्जरी करनी पड़ेगी। तो डॉक्टर प्लान करता है कि नहीं चलो आपको भर्ती करके सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ेगी और आपके प्रिस्क्रिप्शन पर लिख देता है कि भाई एडमिशन फॉर दिस सर्जरी. तो ये planned एडमिशन हो गया। इसके लिए क्या करना होता है कि फिर आपको इस प्रिस्क्रिप्शन के साथ वो जो अल्ट्रासाउंड या जो जांचें डॉक्टर ने की थी उनके साथ एक प्री ऑथ फॉर्म भरना पड़ता है और जो TPA डेस्क है ये Health Insurance को सारे डॉक्यूमेंट भेज देती है और आपका प्रोसेस शुरू हो जाता है इनिशियल अप्रूवल के लिए। और जो डेट डॉक्टर ने डिसाइड की होती है उसके हिसाब से आप आके एडमिट हो जाते हैं। उससे पहले ही इंश्योरेंस कंपनी आपको अप्रूवल, डिनायल या क्वेरी भेज देता है, जिसके लिए आपको TPA डेस्क से टच में रहना चाहिए। दूसरा होता है emergency admission. Emergency emergency admission क्या होता है कि आपको नहीं पता, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई किसी को हार्ट अटैक आ गया, बहुत सीवियर पेन एब्डोमेन हो गया और आप अचानक से किसी अस्पताल में आ गए और अगर उस अस्पताल में आपकी इंश्योरेंस कंपनी का वो नेटवर्क अस्पताल है जहाँ पे कैशलेस की बेनिफिट है, तो आप सिंपली जो हमने ऊपर डॉक्यूमेंट्स की बात की थी वही सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे होते हैं जो इमरजेंसी में डॉक्टर एडवाइस करता है एडमिशन और जो भी लाइन ऑफ ट्रीटमेंट लिखता है वो। उसके साथ साथ आपकी जो डिटेल्स होती हैं, जैसे आपका पैन कार्ड हो जाएगा, आपका आधार कार्ड हो जाएगा, आपका पॉलिसी डॉक्यूमेंट या TPA का कार्ड हो जाएगा, ये सारे ही डॉक्यूमेंट्स आपको, चाहे वो planned एडमिशन हो चाहे वो अनप्लान्ड या इमरजेंसी एडमिशन हो, आपको इंश्योरेंस डेस्क पे, TPA डेस्क पे अस्पताल में देना पड़ता है और फिर वो Preauthorization रिक्वेस्ट भर के डॉक्टर से साइन करा के आपकी इंश्योरेंस कंपनी को भेज देते हैं और फिर एक इनिशियल अप्रूवल आ जाता है। जनरली लोग ये सवाल करते हैं कि अरे इंश्योरेंस को रिक्वेस्ट तो भेजा था अस्पताल ने चार लाख रुपए का, ये अप्रूवल तो आया पचास हज़ार रुपये का, पचहत्तर हज़ार रुपये का। तो एक्चुअल में वो सिर्फ आपको एक लमसम इनिशियल अमाउंट दे देते हैं शुरू में, सिर्फ इसलिए कि आपको लगे कि हाँ चीज़ें प्रोसेस में है और आपका ट्रीटमेंट शुरू हो सके। जो पूरा अमाउंट आता है वो आपको Discharge के समय आता है। जब अस्पताल आपका पूरा बिल बना लेता है, उस बिल को बना के फिर वो Discharge समरी के साथ फिर से आपके इंश्योरेंस कंपनी को TPA को भेजता है और वहाँ से फिर एक फाइनल अमाउंट आता है और उसके बाद जो भी इंश्योरेंस के कुछ डिडक्शंस होते हैं, को कोपे है, capping है या Non Payable items है, वो डिडक्ट करके बाकी इंश्योरेंस कंपनी से आ जाता है। वो कुछ थोड़ा सा अमाउंट आपको अपनी पॉकेट से भी पे करना पड़ता है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वाकई आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको वाइडली शेयर करें और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो that आपको ये इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय पे मिलते रहें। Thank you.